हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल में YT youth adda में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नीट की टेस्ट सीरीज़ को लेके। कुछ बच्चे बहुत कंफ्यूज्ड होते हैं और वो बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ अलग-अलग कोचिंग्स की ज्वाइन कर लेते हैं, और क्या वो टेस्ट सीरीज़ हमें ज्वाइन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कितनी फ्रूटफुल वो होती है, इन सभी पहलुओं को लेके हम इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ आप ये समझिए, टेस्ट सीरीज़ हम क्यों ज्वाइन करते हैं। पहली चीज़ कि हमारा किसी टॉपिक में कॉन्फिडेंस कितना है ये हमें पता चल जाए कि हम जब टेस्ट देते हैं तो हमारे कितने मार्क्स आ रहे हैं, उससे ये पता चल जाता है कि जितना कॉन्फिडेंस हम लिए घूम रहे हैं वो वाकई में उस लेवल का है या नहीं है, या हम ओवर कॉन्फिडेंट हैं और मार्क्स कम आ रहे हैं। दूसरी चीज़ ये पता चल जाता है हमारी रैंक क्या है टेस्ट सीरीज़ में, उससे हमें पता चलता है कि हम कितने पानी में हैं, है ना। सिर्फ क्योंकि हम हमारे से तो कंपटीशन कर नहीं रहे कि सिर्फ एक कॉन्फिडेंस आया और सब चीज़ें हो गई, ऐसा तो होता नहीं है। प्रैक्टिकली तो भाई देखना पड़ता है ना कि कॉन्फिडेंस के साथ साथ हम हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके बीच में हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, ये चीज़ भी मालूम होना चाहिए। तो टेस्ट सीरीज़ से दोनों चीज़ें मोटा-मोटी हमें समझ में आ जाती हैं। अब सवाल ये आता है कि टेस्ट सीरीज़ हम जिस कोचिंग में पढ़ रहे हैं, क्या उस कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ हमारे लिए सफिशिएंट है या हमें दूसरी कोचिंग्स की टेस्ट सीरीज़ की तरफ रुख बदलना चाहिए अपना। तो बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं तीन तीन चार चार तरह की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर लेते हैं और फिर वो परेशान ही होते हैं उससे और किसी टेस्ट सीरीज़ को पूरा कंप्लीट नहीं कर पाते और बीच में ही छोड़ते हैं, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ एक या दो टेस्ट की तो होती नहीं है, दस टेस्ट, बीस टेस्ट, पंद्रह टेस्ट, ऐसे नंबर ऑफ़ टेस्ट होते हैं, उससे टेस्ट सीरीज़ बनती है। तो हमें ऐसा काम नहीं करना जो हम शुरू तो कर देते हैं लेकिन फिर हम उसको ख़त्म नहीं कर पाते। अब इसमें सबसे पहली चीज़ आप ये देखिए कि आप जिस कोचिंग में पढ़ते हैं, अगर उस कोचिंग में कई तरह के टेस्ट होते हैं नीट के, कई तरह के टेस्ट से क्या मतलब है, जैसे एक चैप्टर दो चैप्टर के टेस्ट हो रहे हैं, है ना, इस तरह से पूरा सिलेबस हो गया। फिर थोड़ा सा बड़ा टेस्ट होगा जिसमें तीन से चार, चार से पाँच चैप्टर का कंबाइन करके वो टेस्ट लेंगे कई सारे। फिर इसके अलावा वो जो है सिलेबस को दो पार्ट्स में डिवाइड करके टेस्ट लिया उनने कई सारा, और फिर फुल टेस्ट, फुल सिलेबस के टेस्ट की प्रैक्टिस दी। तो ये इस तरह से हर तरह के लेवल के टेस्ट कोचिंग में हो रहे हैं या नहीं हो रहे, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो है कि अगर क्लास ट्वेल्थ का बच्चा है तो उसके क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक के साथ साथ नीट में आने वाले क्लास इलेवेंथ के टॉपिक्स भी टेस्ट सीरीज़ में कवर अप हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और नंबर ऑफ़ टेस्ट काफ़ी होना चाहिए।
ठीक है, तो अगर ये सब चीज़ें हो रही हैं तो इसका मतलब टेस्ट का नंबर तो अपने आप में सही है, लेकिन अब दूसरी चीज़ जो हमें देखना है कि भाई हम, हमारी जो रैंक आ रही है वो कितने बच्चों के बीच आ रही है। अगर हम किसी ऐसे कोचिंग में हैं जहाँ नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स काफ़ी कम है तो फिर मैं सजेस्ट करूँगी कि आपको एक किसी बड़ी कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर नंबर ऑफ़ जो कॉम्पिटिटर्स आपको मिलेंगे बहुत ज़्यादा मिलेंगे। और एक्चुअल में नीट में जो कंपटीशन होना है वो तो बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स के साथ होना है, तो मास के बीच में कंपटीशन फेस करना अलग बात होती है। तो और अगर आप ऑलरेडी किसी बड़ी कोचिंग में हैं जहाँ पे ये सारे टेस्ट भी प्रोवाइड हो रहे हैं, जहाँ पे ऑलरेडी बच्चा मास में है, तो वहाँ पे हम एक और दूसरी किसी बड़ी कोचिंग में जाके टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर लें तो वो बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं होता, क्योंकि काफ़ी सारे जो कॉम्पिटिटर्स होते हैं वो सेम ही आपको मिलेंगे, है ना। तो बेसिकली आप इसका डिसीजन कि दूसरे कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है या नहीं करनी, ये तभी ले सकते हैं जब आप खुद की कोचिंग पे ये एनालिसिस कर लें कि वहाँ पे जो टेस्ट हैं वो मल्टीपल टाइप्स के हो रहे हैं या नहीं, एक एक दो दो चैप्टर चार चार चैप्टर के, और नंबर ऑफ़ टेस्ट बहुत सारे हो रहे हैं, और जो बच्चे हैं जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी बहुत सारे होना चाहिए। अगर अगर ये दोनों चीज़ें सेटिस्फैक्ट्री हैं तो अननेसेसरी हम दूसरी तीसरी चौथी कोचिंग पे जाने का कोई मतलब नहीं है। और अगर इनमें से एक भी पॉइंट पे आपको लगता है कि आप जिस कोचिंग में पढ़ रहे हैं वहाँ पे इन पॉइंट्स में से कमी है, तो फिर डेफिनेटली किसी बड़ी कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए। और बाकी आपको कोई क्वेरी है, किसी और टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे वीडियोस आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.